परस्ते हम लोग को जो भी जानकारी मिला है कि आकांचा दूबे के घर पे कोई नहीं गया है भोधपुरी अश्टार या आकांचा दूबे के अंतिम संस्कार में कोई भी भोधपुरी अश्टार नहीं गया है ये सब हम लोग जो भी सोत रहे हैं वो बिल्कुल गलत है बिल्कुल गलत है क्योंकि भोजपुरी के कई अश्टार हैं जो नामी नामी अश्टार हैं वो सारे लोग जो थे वो आकांचा दुबे की मा से मिलने आकांचा दुबे के अंतिम संस्कार में गए हुए थे वहाँ पे क्राउड था भरा हुआ लोग था कोई भी एक अश्टार नहीं था जो नहीं गया था अब आप लोग सोच रहे होंगे के यार तुम पागल होगे क्या भाई ऐसा क्यों बोल रहे हो सब गये थे हम लोग तो वीडियो वाइरल हुआ आकांचा दुबे का अंतिम संस् विश्वास नहीं हो रहा होगा आप लोग को तो मैं दिखा रहा हूँ कि एक पोस्ट के नीचे रिटेस पांडे ये कमेंड करके बोले हैं यहां पे दिखे इन्होंने लिखे हैं कि भाई अगर आपको कैसे पता है कि कोई नहीं गया था अगर कोई किसी के दूख में या फिर फोटो खिचवाएगा बात प्रिदम बिल्कूल सही है और इस बात के लिए रिटेस पांडे को सेलूट करना चाहिए कि आप इतने अच्छे बिचार के उच्च बिचार के हैं और आप इतनी अच्छी बाते जो हैं वो सोचते हैं लेकिन हमको ये समझ में नहीं आ रहा है और लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा है कि भाई बॉलीवूड में भी ऐसी घटनाए होती है और वहाँ पे भी ऐस्टार जाते हैं तो कोई ऐस्टार फोटो नहीं किचवाता है लेकिन फिर भी उनका फोटो वीडियो जो है वो व वाइरल हो जाता है लेकिन साला अपना भोजपूरी इतना आगे है कि सारे के सारे श्टार जो है दुख में साथ भी खड़े हो गए और कोई मीडिया वाला गभर तक नहीं कर पाया एक श्टार का भी समझ सकते हैं आप यह तो नेता से भी आगे निकल चुके हैं पॉलिटीशियन से भी आगे निकल चुके हैं क्योंकि पॉलिटीशियन को अगर भोट बैंक बनाना होता है तो कब पहुंच गए कब आगे कोई दिखता भी नहीं है या कोई मीटिंग करना होता है कोई गोटाला करना होता था इन ल लोग नहीं गए थे बाकि आप लोग को जो है न ये comment करके या बताने की ओर सकता नहीं है हम सब जानते हैं पर आप लोग महान है धन्य इन्सान है आप लोग प्रभू आप लोग जितना लोगों को सम्मान करते हैं जो जितना मानते हैं उधना कोई और इंडस्ट्री में कोई ये स्टार मान सकता है कभी भी नहीं बागे आप लोगों क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर